नमस्कार दोस्तों देख जाम है कर चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग ecosystem जो section है दोस्तों पेपर वन का उसके expected question को यहाँ पे हम लोग discuss करने वाले हैं जो UP, PCS, 2020 के exam में पूछे जा सकते हैं ठीक है लेकिन expected question discuss करने से पहले यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि ecosystem का syllabus क्या है उसमें क्या क्या study करना है तो syllabus में आप देखो कि दोस्तों यहाँ पे तीन syllabus यानि तीन topic mentioned है पहला है ecosystem, दूसरा है biome, तिसरा है man's impact on ecosystem and global ecological issue दोस्तों इन तीन topics से आप देखोगे तो average हर साल 15-25 number का question पूछा ही जाता है यानि हमेशा पूछा जाएगा 15-25 number का question तो इन तीन question को आप दी अच्छे से prepare कर लेते हो तो आपको 15-25 number कहीं नहीं गया है ठीक है तो देख लेते हैं इसमें study क्या करना है एक्चुली ecosystem को मैंने YouTube पर भी इसको गभर नहीं किया है ना ही इसके notes मैंने त्यार किया है लेकिन फिर भी यहां पर हम लोग डिसेस कर लेते हैं कि इसके अंदर क्या क्या study करने है आपको तो यहां पर दोस्तों पहला mention है concept of ecosystem concept of ecosystem में आप देखोगे दोस्तों ecosystem की definition को आपको पढ़ना है definition क्या होती ecosystem की फिर food chain food wave और energy pyramid यह आपको concept of ecosystem के अंदर ही आएंगे दोस्तों insult का हो सकता है इससे एक question बन जाए क्योंकि मैंने 2017-2018 की recent जो question है उसमें से concept of ecosystem यानि इन topic से question नहीं पूछा गया था हो सकता है इस बार यहाँ पर 2020 से पूछा जा सकता है तिसको आप very important मार करना इसको आप जरू पढ़ लेना ठीक है फिर देखते है structure आप ecosystem दूसरा topic मैंसे नहीं structure आप ecosystem आप consumer आप देखों आप देखो कि consumer अप आपको primary consumer, secondary consumer और tertiary consumer इसमें generally herbivores बोलते हैं जो primary consumer होते हैं और directly plant को eat करते हैं फिर Carnegie was इसमें होते हैं जो primary consumer को खाते हैं फिर डी कंपूजर में फुंगी हो गया, बैक्टिया हो गया, यह सबा जाते हैं फिर यह बायोटी कंपूनेट की बात करें दोस्तों यहां पर स्वाइल, वाटर, एटमोस्फिरिक और क्लाइमेट और फोटो गिरियेट दोस्तों 2018 में एक फुचा गया था, उसमें पुचा गया था कि point ecosystem की structure और function दोनों को examine किजे, तो मेरे हिसाबसे इस बार तो directly structure और function से question साईद बनने की समाना ही कम ही है, ठीक है तो यहां पर देखो function आप ecosystem में function आप ecosystem ecosystem क्या क्या का काम होता है, जैसे regulation के काम होता है, ecosystem में regulate करता है, बहुत सारे, जो nutrients होता है उसको regulate करता है, इसके लाव yanhexies cycle को complete करने में help करता है, mineral cycle है, इसके अंदर बहुत depth में जाना जरूर नहीं है, क्योंकि depth में UPP से जनरली पूछता नहीं है, जो flavor से mention है, डायरेक्टली उस işte से आएंगे यानि function से डायरेक्ट क्यों से आएंगे ऐसा नहीं कि आपको पुछा जागा nutrition cycle क्या होती है या nitrogen की जो cycle होते हैं उसको आप explain करें सायद मेरे हिसाब से ऐसा नहीं पूछा जाता है ठीक है फिर देखो other जो function होते हैं दूस्तों energy provide करती है food provide करती है यह इको सिस्टम के function है इसके लाव और भी function होंगे ठीक है इसको आप पढ़ लेना फिर देखो टाइप ecosystem टाइप आप ecosystem में आप देखोगे तो दो टाइप की ecosystem होती है टेरेस्टियल ecosystem और aquatic ecosystem दोस्तों aquatic ecosystem से जैसे pond ecosystem है fresh water में आते हैं और river आते है fresh water में और saline water में आप होगे तो यहाँ पर salt lake होंगे और ocean होंगे ठीक है और ब्रेकिस water वाले होंगे वो saline water माएंगे तो यहाँ पर दोस्तों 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 आठार में जैसे pond ecosystem के बारे पुछ लिया गाता है तो हो सकता है इस बर जो किसम बने या तो saline water से बने या आपको terrestrial ecosystem से बन सकते हैं तो आप इसको त्यार करना terrestrial ecosystem से जैसे forest, grassland, desert, tundra इसके ecosystem के बारे में आप पढ़ लेना जैसे आप से पुछे ते ग्रास लेंड की food wave या food chain आप यहाँ पर explain करो या ऐसे कुछ से बन सकता है तो मारा terrestrial ecosystem इस बार का very important में आ जाता है और यहाँ पर saline water भी important में आ जाता है तो इसको आप त्यार कर लेना फिर देखो अगला जो टॉपिक है दूसरा टॉपिक है ओह है major biome तो biome में आप देखोगे पूरे earth में जो बड़े-बड़े biome है यानि biome आप देख सकते हो तो ecosystem होती है part of biome यानि एक biome में बहुत सारी ecosystem हो सकती है तो major biome में आप देखोगे tropical rainforest आ जाएंगे temperate rainforest आ जाएंगे सावाना जाएंगे डिजर्ट टुंडरा टैगा और ग्रास लेंड भी आएंगे ठीक है सावाना जनरली क्या है कि ट्रॉपिकल ग्रास लेंड ही है तो यहाँ पे आप देखोगे तो 2018 में ही दोस्तो ट्रॉपिकल rainforest biome के बारे में पूछ लिया गया था तो इस बार तो tropical rainforest biome के बारे में नहीं पूछा जागा लेकिन है आप सावाना टेंपरेट जो other जो टॉपिक है वो हमारे लिए important हो जाते है तो इसको आप नहीं छोड़ना इसको आप एक बार त्यार कर लेना ठीक है तो major biome में आपको इतने सारे पढ़ने है फिर देखो तिसर इसको आप त्यार करना कि एको सिस्टम में क्या क्या इंपक्ट होते है मैं के एक्टिविटी से और global ecological issue है इसमें बहुत ही depth में नहीं पुछा जागा डारेक्ली पूछ सकता है कि human का क्या impact होता है एको सिस्टम में या अभी current में global ecological issues क्या क्या है वह यहां पर पूछा जा सक कि यह उसके function क्या क्या है उसके क्या problem हरी ऐसा पूछा जा सकता है तो यहाँ पे मैंने कुछ यहां पे मेंशन कर रखें जैसे human impact यहां इको सिस्टम में क्या करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें चेंज है global warming है और यहां पर climate migration भी है marine pollution है marine pollution भी साथ आ सकता है hunger epidemic जैसे भी coronavirus है वो भी epidemic है यह ecological loss के चलते हो रही है यानि कि बहुत जादा जो बाइवार्वर्सी के loss हो रहा है उसके चलते epidemic भी आते हैं तो इस तरह से यहां पर question बन सकते है global ecological issues में आप से पुछा जासाता है कि global ecological issues क्या क्या है major अभी current में तो इसको आप त्यार कर लेना ठीक है तो यहां पर कुछ मैंने notes भी link provide कर रखे दोस्तों यहां पर इसको आप चाहे तो पढ़ सकते हैं ठीक है question वाले part भी कपर हो जा रहा है structure वाले part भी कपर हो जा रहा है और type of ecosystem भी कपर हो जा रहे हैं तो यहां पर तीनों को combine करके question ही बहुत ही प्यारा से question यहां पर 2018 में पूछा गया था फिर देखो दूसरा है briefly describe the tropical rainforest यह क्या बायोम के बारे में एक tropical rainforest को बारे में पूछ लिया गया है तो इसका solution आपको discuss करना है तो इस link पर जाके आप यहां पर इसका notes ले सकते हैं यह YouTube चैनल पर भी मैंने इसको discuss कर लिया है 2017 दोस्तों यहां पर दोस्तों एक question पुछा गया कि describe the properties of ecosystem यह properties क्या होती ecosystem क्या उनके type क्या होते हैं तो यहां पर directly जो syllabus है उससे question पुछ लेगा है 2017 में ठीक है तीस बार का expected question दोस्तों यहां पर जैसे structure आप यहां फंक्सन आप ecosystem तो 2018 पुछ लेगा था इससे नहीं बनेंगे लिए कि concept आप ecosystem में जैसे food wave food chain इससे यहां पर question बन सकते हैं फिर biome tropical rainforest के लामा जो biome है उससे question बन सकते हैं या terrestrial जो ecosystem है टाइप उससे question बन सकते हैं इसके लामा देखो question आपको यहां पर mention करना है फिर term biome का term यहां पर define करना है और terrestrial biome जैसा कि इस बार का important question है terrestrial biome आ सकते हैं तो उसको describe करना है और सवाना biome को characteristics बताना है फिर indicate the major biotic region of world climate change flood problems related आप एक question है आप जो flood problem है climate change है जो global ecological इससे है उसको एक बार आप यहां पर देख लेना इस तरह से दोस्तों यहां पर ecosystem related हम लोग आज का जो 2020 में जो question पुछे जा सकते हैं उसके important topic को हम लोग यहां पर discuss किये और साथ-साथ इस levels के अंदर क्या के हम लोग study करना है वो भी हम लोग discuss किये तो I hope दोस्तों यहां जो discuss किये हैं आपको पसंद आयोंगे और जो भी हो यह पसंद जाना पसंद कुछ भी आयोंगे आप comment करके हमें जरू बताना ठीक है तो आज के वीडियो बस दिना ही दोस्तों thank you for watching मिलते हैं अगले वीडियो नए topic साथ thank you